Welcome to the platform of Success Law Academy. तो आज के वीडियो में हम जिस वैकेंसी के बारे में बात करेंगे वो Government of India Ministry of Commerce and Industry की तरफ से निकाली गई है, Department for Promotion of Industries and International Trade में। और यहाँ पर जो वैकेंसी है वो यंग प्रोफेशनल की पोस्ट के लिए निकाली गई है। अलग अलग डिपार्टमेंट्स में वैकेंसीज नोटिफाई की गई हैं। लीगल रिलेटेड क्या वैकेंसी है, उसकी क्या कंडीशंस हैं, एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस और जो भी इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है वो हम इस पूरे नोटिफिकेशन में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम इसकी एज लिमिट देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो वैकेंसी है उसके लिए जो अपर एज लिमिट दी गई है वो है थर्टी फाइव ईयर्स एज। तो अगर आपकी थर्टी फाइव ईयर्स तक एज है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर अब इसका रेम्यूनरेशन देख लेते हैं। तो इसके लिए जो आपका रेम्यूनरेशन या फिर सैलरी होगी वो रखी गई है सारी कैटेगरीज के लिए seventy thousand per month. Apart from salary, अगर आपकी परफॉर्मेंस सेटिस्फैक्ट्री होती है अकॉर्डिंग टू द ऑफिशियल्स तो आपका टेन परसेंट इंक्रीमेंट भी होगा, जो आपको बाद में पता लगेगा। और एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, ये एक कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब है जिसमें इनिशियली तो आपको एक साल के लिए अपॉइंट किया जाएगा, जिसको फर्दर तीन साल तक एक्सटेंड किया जा सकता है और तीन साल तक ही ये कॉन्ट्रैक्ट के लिए जॉब है। अब हम इसका सिलेक्शन क्राइटेरिया देख लेते हैं, किस तरीके से किस बेसिस पे आपको यहाँ पे सिलेक्ट किया जाएगा। तो यहाँ पर एजुकेशन के बेसिस पे, एक्सपीरियंस के बेसिस पे और इंटरव्यू के बेसिस पे मार्क्स का बाइफर बाइफर्केशन किया गया है। तो सबसे पहले एजुकेशन में आपकी ट्वेल्थ से लेके पोस्ट ग्रेजुएशन तक जितने भी मार्क्स हैं वहाँ से फिफ्टी परसेंट वेटेज लिया जाएगा। फिर अगर आपने एक्सपीरियंस, जॉब रिलेटेड आपके पास एक्सपीरियंस है, वहाँ से ट्वेंटी परसेंट वेटेज लिया जाएगा और इंटरव्यू जब आपका होगा उसमें से थर्टी परसेंट वेटेज लिया जाएगा। अब हम डिटेल में एजुकेशन क्वालिफिकेशन से क्या बाइफर्केशन किया गया है वो देख लेते हैं। तो अगर आपके ट्वेल्थ में सिक्सटी परसेंट से लेस है तो आपको फाइव मार्क्स मिलेंगे और सिक्सटी टू सेवेंटी फाइव के बीच में है तो सिक्स मार्क्स और सेवेंटी फाइव टू नाइन्टी है तो आठ और आपके नाइन्टी परसेंट से अबव है तो आपके टेन मार्क्स। तो ये टेन मार्क्स आपके फाइनल मेरिट में ऐड होंगे। फिर ग्रेजुएट लेवल पे मैक्सिमम ट्वेंटी मार्क्स का स्कोर है और अगर आपकी ग्रेजुएशन में लेस देन सिक्सटी परसेंट है तो आपको एट मार्क्स मिलेंगे और sixty to seventy five percent के बीच में है तो आपके ट्वेल्व मार्क्स मिलेंगे और सेवेंटी फाइव टू नाइन्टी के बीच में है तो आपके पंद्रह मार्क्स मिलेंगे। फिर लास्ट में अगर नाइन्टी से अबव है तो आपको ट्वेंटी मार्क्स मिलेंगे। अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है तो वहाँ पे भी मैक्सिमम ट्वेंटी मार्क्स रखे गए हैं। सेम ही क्राइटेरिया है। अगर आपके सिक्सटी परसेंट से कम है तो आठ number, sixty to seventy five है तो बारह और seventy five to ninety percentage है तो फिफ्टीन मार्क्स। बट अगर आपके नाइन्टी परसेंट से अबव हैं तो आपको ट्वेंटी मार्क्स मिलेंगे। सो ये जो परसेंटेज के क्राइटेरिया दिए गए हैं अकॉर्डिंगली आपको आपके ये इतने मार्क्स एड ऑन हो जाएंगे। फिर आपके एक्सपीरियंस, जो भी आपका जॉब रिलेटेड एक्सपीरियंस होगा उसके बेसिस पे यहाँ पे कुछ मार्क्स दिए गए हैं। तो अगर आपके पास एक या दो साल के बीच में एक्सपीरियंस है तो आपको टेन मार्क्स मिलेंगे, टू टू थ्री ईयर्स का है तो बारह, थ्री टू फाइव ईयर्स का है तो पंद्रह और फाइव प्लस ईयर का है तो ट्वेंटी। तो बेसिकली आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस के बेसिस पे इन्होंने मार्क्स आपको अलॉट करेंगे। फिर इंटरव्यू जब होगा उससे कुछ वेटेज दिया जाएगा। तो इंटरव्यू आपकी एक्सपीरियंस प्लस आपका जो भी क्वालिफिकेशंस रही हैं उनके बेसिस पे तीनों को मिला के आपका जो भी स्कोर बनेगा, फिर आपकी फाइनल मेरिट बनेगी, उसके बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। अब हम यहाँ पर वैकेंसीज देख लेते हैं कि कितनी वैकेंसीज हैं। तो लीगल डिपार्टमेंट में सबसे पहले जयपुर के लिए दो वैकेंसी है, मुंबई के लिए छः, अहमदाबाद के लिए एक, चेन्नई के लिए एक और दिल्ली के लिए एक। तो टोटल यहाँ पर ग्यारह वैकेंसी है अलग अलग सिटीज़ के लिए। तो जब भी आप सिलेक्ट होंगे तो आपको इन छः सिटीज़ में से कहीं भी अपॉइंट किया जा सकता है। अब हम देखते हैं कि आपको ये फॉर्म कैसे फिल करना है। तो ऑनलाइन लिंक होगी इस फॉर्म को फिलअप करने की, जो डिस्क्रिप्शन में अटैच कर दी जाएगी, वहाँ से आप डायरेक्टली आप इनकी वेबसाइट पर जा सकते हैं। फिर वहाँ पर आप, अगर आप अलग से वेबसाइट पर जाते हैं तो आपको क्या करना होगा, इनकी वेबसाइट पर जाना है, वहाँ पे व्हाट्स न्यू के ऑप्शन में जाना है, फिर उसके बाद jobs on D P I I T पे क्लिक करना है, फिर आपका जो लिंक होगा इस फॉर्म से रिलेटेड वो ओपन हो जाएगा, वहाँ से आप अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और आपका सिलेक्शन कैसे होगा, जो भी आप अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे उनके बेसिस पे एप्लीकेशंस जो भी रिसीव्ड होंगी, पैनल होगा वो आपको शॉर्टलिस्ट करेगा और अगर आप शॉर्टलिस्ट होते हैं तो आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। अब हम इस वैकेंसी से रिलेटेड लास्ट डेट देख लेते हैं। तो आपको ये फॉर्म 11 दिसंबर से पहले फिलअप करना है, इलेवेंथ दिसंबर इसकी लास्ट डेट है, ठीक है। तो आप मेक श्योर कीजिए इस डेट से पहले अपना फॉर्म फिलअप करें और इसका नोटिफिकेशन एक बार डिटेल में रीड कर लें, जिससे आपको और आइडिया लग जाएगा फॉर्म फिलअप करते टाइम। तो जितनी भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी वो हम डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.